Hello everyone, welcome back to my channel. तो चलिए आज मैं आप लोगों के साथ हैं नारियल और मखाने की बर्फ़ी शेयर करने वाली हूँ, जिसे आप लोग देख सकते हैं कितनी मस्त बर्फ़ी बनकर तैयार हुई है। इसको मैंने कैसे बनाया है आइए देखते हैं। तो यहाँ पास मैंने मखाने ले लिए हैं एक बाउल, और इनको भुनने के लिए घी का मैंने यहाँ पास एक चम्मच घी का उपयोग किया है। अगर आपको घी नहीं डालना तो इनको खाली भी भुन सकते हैं, मगर घी डालने से मखाने का जो टेस्ट है ना वो एकदम से उभर के आता है और इसकी खुशबू ना बहुत अच्छी हो जाती है। जैसे कि देख सकते हैं इसको ना गैस को स्लो करके ही भुनना है और यहाँ पास बहुत अच्छे से मखाने भुनकर तैयार हो गए हैं। आसानी से इनका एक चूरा तैयार हो जाता है। इसके बाद थोड़े से ड्राई फ्रूट लेने हैं। थोड़े से ड्राई फ्रूट्स मैंने बचा कर रख लिए हैं ताकि ऊपर से थोड़ा सा इसका गार्निश कर सकें। इसके बाद हमने ले लिया है एक कटोरी नारियल का बूरा और यहाँ पास इसको ना गैस स्लो कर कर या गैस बंद कर कर थोड़ा सा इसमें आंच लगाना है। इसको भुनना नहीं है, हल्का सा इसकी जो खुशबू होती है नारियल की ही अच्छी सी वो आने लगती है, इसलिए इसको हल्का सा तकरीबन एक मिनट के लिए इसको भुनना है। ये चीज़ों को भुनने के बाद अब इसमें मैंने कढ़ाई में डाल दिया है दूध, और दूध मैंने लिया है आधा लीटर, और इसको ना अच्छे से पका लेना है। और इसी के साथ ना अभी इसमें चीनी ऐड कर देनी है ताकि चीनी अच्छे से पक भी जाएगी और जो दूध है वो बहुत जल्दी है चीनी डालने से पकता है। इसके बाद यहाँ पर ठंडा मखाना एकदम से हो चुका है और बहुत अच्छे से और अच्छे से मतलब इसका चूरा बन रहा है। बस मखाने को अच्छे से पीस लेना है। इसमें जो ड्राई फ्रूट्स थे उनको भी मैंने ऐड कर दिया है और इसका अच्छे से महीन पेस्ट तैयार कर लेना है। तो जैसे कि देख सकते हैं कि एकदम बहुत ही महीन पीस गया है। इसके बाद दूध तकरीबन आधा हो चुका था पकते पकते, तो इसमें पहले तो नारियल का भूरा मैंने ऐड कर दिया है। इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है और इसके बाद जो हमने मखाने और ड्राई फ्रूट्स का पाउडर तैयार किया है तो इसको भी डालकर अच्छे से फटाफट से इसका मिक्स कर लेना ताकि इसमें गुठलियाँ बिल्कुल भी ना बने और बहुत अच्छी बर्फ़ी बनकर तैयार हुई थी। इजी है बनाना, कोई भी कठिन नहीं है। इसमें मैंने ऊपर से डाल दिया है इलायची पाउडर, इसकी खुशबू और टेस्ट दोनों बढ़ाने के लिए। और इसको अच्छे से तकरीबन थोड़ा सा टाइम लग जाएगा इसको ऐसे चलाने में। थोड़ा सा आप इसमें ना घी ऐड कर सकते हैं, हल्का सा एक चम्मच के आसपास। ये जो मखाने का पेस्ट है ना तो अच्छे से कढ़ाई से छोड़ सके और तकरीबन आप लोग देख ही सकते हैं कि एकदम सा गाढ़ा हो चुका है। इससे ज़्यादा अब नहीं करना है। अगर इससे ज़्यादा हम इसको पकाएंगे तो जो हमारी बर्फ़ी बनकर तैयार होगी तो एकदम से हार्ड हो जाएगी। और इस स्टेज में अगर हम बर्फ़ी इसका कट करेंगे ना तो एकदम से सॉफ्ट सी बनेगी। इसके बाद एक चम्मच मैंने घी ले लिया है, एक थाली में अच्छे से फैला देना है। अगर आपके पास बटर पेपर है तो बटर पेपर का भी यूज कर सकते हैं।
तो थाली में अच्छे से घी फैला दिया है और इसके बाद जो मखाने का पेस्ट है इसको डालकर पूरी थाली में हम अच्छे से फैला लेंगे। और इसमें ना जो करछी है जिससे आप फैलाते हैं उसमें एक साइड ना घी लगा के फैलाना है, क्योंकि बिना घी के ये अच्छे से चम्मच से छोड़ ही नहीं रहा था। और इसको अच्छे से घी लगाकर और फैला दिया है यहाँ पास। तकरीबन इसको आधे एक घंटे के लिए ना रेस्ट के लिए छोड़ देंगे ताकि ये अच्छे से सेट हो जाए। और इसके बाद इसकी हम बर्फ़ी शेप में, आपको जिस शेप में पसंद आए उस शेप में यहाँ पास ना कट कर लेना है। तो तकरीबन आधे घंटे का टाइम हो चुका था और इस टाइम तक ना बच्चों से वेट नहीं हो रहा था, क्योंकि अच्छी अच्छी बर्फ़ी उनको बनकर तैयार हुई थी बहुत टाइम से देख रहे थे। तो हम कहा चलो अब इसको ना कट कर कर बच्चों को से पूछते हैं कि कैसी बनी है। और यहाँ पास मैंने कट कर दिया, मैंने ड्राई फ्रूट्स ऊपर से ऐड नहीं किया, बस सभी में, सभी बर्फ़ियों में एक एक काजू और एक एक बादाम मैंने यहाँ पास ऊपर से फिक्स कर दिए हैं। तो चलिए यहाँ पास मखाने और नारियल की बर्फ़ी बनकर तैयार हुई है। इसको आप व्रत में, नवरात्रि के व्रत है या कोई भी व्रत में, अभी दिवाली आने वाली है तो दिवाली के लिए स्पेशल मिठाई आप इसको घर में बना सकते हैं बहुत कम पैसे से। और बस कैसे बनकर तैयार हुई है कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी।